सर्दियों का मौसम आता है और मेथी जो है मार्केट में इसलिए मिल जाती है। तो आज मैं आपको मेथी के बहुत ही टेस्टी परांठे बनाने का तरीका बताऊंगा। इस तरह से आप परांठे बनाएंगे, खाने में बिल्कुल भी कड़वे नहीं लगेंगे। और मेथी खाने के फायदे बहुत सारे होते हैं। मेथी आयरन, कैल्शियम, फाइबर और विटामिन से भरपूर होती है। और इसके साथ में हम बनाएंगे instant boondi रायता। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले एक गुच्छी मैंने मेथी की ली है। एक गुच्छी से आपके कम से कम बारह से पंद्रह परांठे ईजिली बन जाते हैं। तो आपने क्या करना है, मेथी के जो पत्ते हैं ना, इनको छांटना होता है। यहाँ पे डंठल यूज़ नहीं करने, क्योंकि डंठल थोड़े से कड़वे रहते हैं। तो ये देखिए इस तरह से मेथी के पत्तों को छांट लीजिए। यहाँ पे थोड़ा सा टाइम लगता है, बाकी परांठे बनाने में बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता है। तो ये देखिए थोड़ा सा ऊपर का जो डंठल होता है वो सॉफ्ट होता है, इसका यूज़ आप कर सकते हैं परांठे बनाने के लिए। सारी मेथी मैंने छांट ली है। अब दूसरा स्टेप, मेथी में ना मिट्टी और रेत बहुत ज़्यादा होती है बाहर से लगी हुई, तो इसको आपने कम से कम ना तीन पानी से धोना है। और धोने का तरीका देखिए, खुले पानी में मेथी को डाल दीजिए। इसके बाद आपने मेथी को बड़े आराम से ऊपर से इस तरह से उठा लेना है। और इसके बाद इस तरह से आप ना कम से कम तीन बार मेथी को जरूर धोइएगा। देखिए कितनी सारी इसमें मिट्टी रहती है। तो तीन बार मैंने मेथी को धो लिया है, इसकी जो रेत और मिट्टी है वो ख़त्म हो चुकी है। अब आपने मेथी को ना किसी कपड़े या पेपर के ऊपर डाल देना है और इसको पंखे के नीचे रख दीजिए। मेथी को सुखाने के बाद आप परांठे बनाएंगे ना, बिल्कुल भी खाने में कड़वे नहीं लगेंगे। अगर आप गीली मेथी के ही परांठे बना देते हैं तो केवल वो खाने में हल्के से ना कड़वे हो जाते हैं। तो इस तरह से इसको कम से कम पंद्रह से बीस मिनट तक सूखने दीजिए। जब इसका जो पानी है वो थोड़ा सा सूख जाएगा, फिर आपने इसकी ना कटिंग करनी है। तो ये देखिए मेथी का जो पानी है हल्का सा सूख चुका है। इसके बाद आपने इसकी कटिंग करनी है। तो इस तरह से थोड़ी थोड़ी मेथी पकड़िए और इसको आपने ना बारीक काट लेना है। जितना बारीक काट सकते हैं उतना बारीक आप मेथी को यहाँ पे काट लीजिए। हम क्या करते हैं, शाम को मेथी को अच्छे से धो के ना कपड़े के ऊपर डाल देते हैं। सुबह का इसका जो पानी है सूख जाता है। सुबह सुबह इसकी कटिंग करके परांठे बना लेते हैं। तो आप इस स्टेप को फॉलो कर सकते हैं कि देखिए सारी मेथी की यहाँ मैंने कटिंग कर ली है। अब इसका डो लगाएंगे। तो यहाँ पे मैंने ना तीन कप आटा लिया है, गेहूं के आटे का मैंने यूज़ किया है और आधा कप आपने इसमें ना बेसन ऐड करना है। बेसन के साथ अच्छा टेस्ट आता है परांठों में। आधा चम्मच आप इसमें नमक ऐड कर दीजिए। आधा चम्मच आपने हल्दी पाउडर ऐड करना है। थोड़ा सा आप इसमें तीखा करने के लिए लाल मिर्च का पाउडर डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच आपने इसमें अजवाइन ऐड करनी है, डाइजेशन के लिए बढ़िया होती है। आधा चम्मच मैंने इसमें साबुत जीरा ऐड किया है। इसके साथ में थोड़ा सा बारीक कटा अदरक और प्याज ऐड करना आपने। अगर आप प्याज नहीं खाते हैं तो इसको स्किप कर सकते हैं। यहाँ पे एक छोटा चम्मच आपने इसमें बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करनी है तीखा करने के लिए। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं तो मिर्च का यूज़ अपने हिसाब से कम ज़्यादा आप कर सकते हैं। यहाँ पे सारे ingredients को अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। देखिए इस तरह से। अब इसके बाद आपने इसमें ना मेथी ऐड कर देनी है। तो सारी की सारी मेथी देखिए मैंने इसमें ऐड कर दी है। मेथी को भी अच्छी तरह से आप यहाँ पे आटे के साथ ना मिक्स कर लीजिए और थोड़ा सा आपने आटे के साथ मेथी को मसल भी लेना है ताकि इसके अंदर जो मॉइस्चर है वो आटे में मिक्स हो जाए। इससे क्या होगा, आपको पानी का आइडिया हो जाएगा। तो देखिए मेथी को अच्छी तरह से मैंने मसल के मिक्स कर लिया है। फिर आपने इसमें पानी ऐड करना है। तो जो डो लगाना है थोड़ा सा सॉफ्ट डो का यूज़ कीजिएगा परांठे बनाने के लिए, ज़्यादा टाइट डो नहीं लगाना है आपने यहाँ पे।
कि देखिए थोड़ा थोड़ा करके पानी ऐड कीजिए और आटे को यहाँ पे इकट्ठा कर लीजिए। तो इस तरह से आपके डो का जो कलर है वो आ जाएगा हल्दी पाउडर से। फिर आपने हल्का हल्का सा बाउल में देखिए इस तरह से पानी डालना है और कम से कम तीन से चार मिनट तक आटे को ना अच्छी तरह से गूंद लीजिए। जितना अच्छे से आप आटे को गूंदेंगे उतने ही सॉफ्ट आपके परांठे बनेंगे और उतनी ही जल्दी आपका जो डो है परांठे बनाने के लिए सेट हो जाएगा। तो ओके देखिए आटे को मैंने तीन से चार मिनट तक यहाँ पे गूंद लिया है। थोड़ा सा ऊपर ऑयल डालिए। ऑयल डालने के बाद आप इसको ना इस तरह से इकट्ठा कर लीजिए। ऑयल मैंने इसके ऊपर तो लगाया ताकि जो बॉल के साथ ही जो डो है वो चिपके ना। इसके बाद आपने इसको ना रेस्ट के लिए रख देना है। कम से कम इसको ना 20 मिनट का रेस्ट देना है। तो डो को ऊपर से अच्छी तरह से कवर कर दीजिए ताकि हमारा जो डो है वो सूखे ना और 20 मिनट तक इसी तरह से छोड़ दीजिए। देखिए 20 मिनट हो चुके हैं और इसके बाद आप हल्का सा इसको ना फिर से गूंद लीजिए। ज़्यादा नहीं गूंदना है, हल्की सी सॉफ्ट हैंड से मुक्की लगानी है इसको इस तरह से देखिए। और अब आपने इसके ना पेड़े लगाने हैं। अगर आप 10 से 12 परांठे बना रहे हैं तो कम से कम 5 से 6 पेड़े पहले बना लीजिए, 5 से 6 पेड़े बाद में बना लीजिए। पहले पेड़े बनाने से पता है क्या होता है, पेड़ा सॉफ्ट हो जाता है, आपको बेलने में ज़्यादा आसानी होती है उसको। हल्का सा आटे की डस्टिंग की है मैंने टेबल के ऊपर और इस तरह से रोल करेंगे। रोल करने के बाद मैं तीन कोने वाला लच्छा परांठा बना रहा हूँ, तो थोड़े से बड़े पेड़े बनाने हैं आपने देखिए इस तरह से। और पेड़े को अच्छी तरह से आप यहाँ पे राउंड कर लीजिए। राउंड करने के बाद आपने इसको ना हाथों से इस तरह से दबा देना है। दबाने से पेड़ा जो है सॉफ्ट हो जाएगा। दो मिनट के बाद आप इसके ना परांठे बना सकते हैं। अब इसके परांठे कैसे बनाने हैं, हल्का सा पेड़े को देखिए इस तरह से ना बड़ा कर लीजिए हाथ से या बेलन से बेल सकते हैं। जैसे थोड़ा सा पेड़ा आपका बड़ा हो जाएगा, इसके बाद आपने इसके बाहर से ना सूखा आटा लगाना है। सूखा आटा हम तो लगाते हैं ताकि जब हम रोटी बनाए ना तो वो टेबल से ना चिपके। अगर आपकी रोटी फिर भी टेबल से चिपकती है, हल्का सा सूखा आटा आप और लगा सकते हैं। इस तरह से पहले आप ना प्लेन परांठा बना लीजिए और अब आपने इसके ऊपर हल्का सा घी, बटर या ऑयल लगाना है ताकि हमारे जो तीन कोने वाला परांठे के लच्छे निकले ना वो अच्छे से बने यहाँ पे। तो यहाँ मैंने थोड़ा सा घी का यूज़ किया है, आप ऑयल या बटर भी लगा सकते हैं। हल्का सा सूखा आटा डस्ट करेंगे इसके ऊपर और इसके बाद आपने इसको इस तरह से फोल्ड कर लेना है। जो बाहर वाली लेयर रहेगी ना एक साइड में, उसके ऊपर भी हल्का सा ना घी लगा देना है इस तरह से। हल्का सा सूखा आटा इसके ऊपर भी डस्ट कर दीजिए। आप आटा नहीं डालना चाहते हैं तो भी इसके बिना भी लेयर निकल जाएगी आपकी। अब आपने फिर से इसके बाहर से सूखा आटा लगा लेना है क्योंकि इसको हमने फिर से बेल के बड़ा करना है यहाँ पे। तो ये देखिए सूखा आटा मैंने लगा लिया है। बेलन की सहायता से इस तरह से आप इसको बेल लीजिए और जो तीनों कोने हैं उनको आपने हल्का सा ना पतला करना है। कोनों को आपने ज़्यादा मोटा नहीं बेलना है। अगर परांठे के कोने ज़्यादा मोटे रह जाएंगे तो ये अच्छे से सीख नहीं पाते हैं, तो इनको आपने पतला करना है। देखिए तीन कोने वाला परांठा मैंने यहाँ पे बेल लिया है। अब आपने इसको ना हल्का सा हाथों के ऊपर घुमा लेना है और इसको तवे के ऊपर सेक लीजिए। तवा आपका ना हल्का सा गर्म होना चाहिए।
फिर आपने इसको थोड़ी थोड़ी देर में पलटी करना शुरू कर देना है कि देखिए एक साइड में जैसा हल्का सा कलर आना शुरू हो जाएगा। फिर आप इसको दूसरी साइड को पलटी कर दीजिए। गैस की फ्लेम आपने ना मीडियम रखनी है। अब मैं यहाँ पे बटर लगा रहा हूँ इसके ऊपर, आप घी या ऑयल भी लगा सकते हैं। देखिए इस तरह से बटर लगा दीजिए। फिर आप इसको फिर से पलटी कीजिए। दूसरी साइड भी आपने अच्छे से इसके ऊपर ना बटर या घी लगा देना है। अगर आप बटर या घी का यूज़ करेंगे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इनमें। और आप इनको ना बच्चों के स्कूल टिफ़िन के लिए भी पैक करके दे सकते हैं। बच्चे बहुत ही खुश होकर खाते हैं परांठों को। तो ये देखिए बहुत ही बढ़िया परांठे के ऊपर कलर आ चुका है। इस तरह से सारे के सारे परांठे बना लीजिए। और ये परांठे काफ़ी टाइम तक ना सॉफ्ट भी रहते हैं। अगर आपके पास टाइम ना हो तीन कोने वाले परांठे बनाने का, केवल जल्दी रहती है, तो आप राउंड शेप में बना सकते हैं। वो कैसे कि देखिए एक पेड़ा लेना है, थोड़ा सा उसको बड़ा कर लीजिए और इसको आपने ना बेल लेना है। जितना पतला आप इसको कर सकते हैं उतना पतला आप इसको बेल लीजिए इस तरह से। तो ये परांठे बनाने का ना सिंपल सा तरीका है। इस तरह से आप परांठे बहुत ही जल्दी जल्दी घर पे बना सकते हैं। और इस तरह से हाथों के ऊपर घुमाना है ताकि सूखा आटा बाहर से लगा होता है पूरी तरह से निकल जाए। और इसको आप गर्म तवे के ऊपर डाल दीजिए सेकने के लिए, एक साइड से पक जाएगा, दूसरी साइड को पलटी कर दीजिए और इसके ऊपर आपने बटर या घी लगाना है और अच्छी तरह से आप इसको ना सेक लीजिए जब तक इसके बाहर से अच्छा कलर ना आ जाए। अब आपने इन परांठों को खाना किस चीज़ के साथ है, आप इनको अचार के साथ सर्व कर सकते हैं, बटर के साथ खा सकते हैं या फिर रायते के साथ भी सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम बूंदी रायता बनाएंगे। थोड़ी सी मैंने बूंदी ली है, इसको आपने ना ठंडे पानी में डाल देना है। पाँच मिनट तक ऐसे ही छोड़ दीजिए पानी के अंदर ताकि इसके अंदर जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो निकल जाए और बूंदी अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। दो सौ ग्राम मैंने दही ली है, दही आपकी खट्टी नहीं होनी चाहिए। थोड़ा सा आपने इसमें नमक ऐड करना है, थोड़ा सा आप इसमें भुना और जीरा पाउडर ऐड कर दीजिए, साथ में हरा धनिया ऐड करना है बारीक कटा हुआ इसमें आपने। तीखा करने के लिए काली मिर्च का मैं यूज़ कर रहा हूँ। सर्दियों में ज़्यादातर गले में दर्द हो जाती है ना, तो काली मिर्च डाल के रायता बनाएंगे या खाएंगे तो आपके गले में बिल्कुल भी दर्द नहीं होगी। यहाँ पे अच्छी तरह से दही को फेंट लेना है, तब तक फेंटना है जब तक इसके लम्स जो ख़त्म ना हो जाए। अब दही थोड़ी सी थिक है यहाँ पे, तो बूंदी रायता में आप थोड़ा सा पानी का यूज़ कर सकते हैं दही को पतला करने के लिए, क्योंकि जब बूंदी फूलती है ना तो मॉइस्चर को एब्जॉर्व कर लेती है। देखिए पाँच मिनट तक मैंने पानी में बूंदी को छोड़ा था, इस तरह से निचोड़ लीजिए और बूंदी को आपने ना दही में ऐड कर देना है और अच्छी तरह से बूंदी को भी आप रायते के साथ यहाँ पे मिक्स कर लीजिए। और ये देखिए बूंदी के अंदर जितना भी ऑयल वगैरह था सारा पानी के अंदर निकल चुका है। तो आपका पाँच मिनट में बूंदी रायता घर पे ही बन के तैयार हो जाएगा। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा लाइक शेयर कमेंट जरूर कीजिएगा। ओके फ्रेंड्स, मिलते अगले नए वीडियो के साथ। Thank you.